पीटीईटी 2021 फीस रिफंड ऑप्शन शुरू। नमस्कार दोस्तों, Anil classes पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ पीटीईटी 2021 से जुड़ी हुई बहुत ही बड़ी अपडेट। राजकीय डूंगर महाविद्यालय बीकानेर से ये न्यूज़ है कि पीटीईटी के आवेदन करते समय जिन्होंने काउंसलिंग में भाग लिया था और अपनी रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा करवाया था पाँच हज़ार रुपये या किसी ने बाईस हज़ार भी जमा करवाए थे और उसके बाद उसे कॉलेज अलॉटमेंट नहीं हो पाया किसी वजह से या उन्होंने कॉलेज ज्वाइन नहीं किया, तो उनको फ़ीस वापसी का जो ऑप्शन है वो स्टार्ट हो गया है। तो इसका नोटिफिकेशन आया है, क्या है पूरा नोटिफिकेशन उसके बारे में जानते हैं और किस तरह से आप है वो अपना फीस वापस प्राप्त करने के लिए आवेदन कर सकते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और Anil classes पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाएँ, जिससे आपको पीटीईटी 2022 यानी आने वाले समय में और बीएसटीसी से संबंधित भी यदि किसी को करना है तो उसकी तैयारी भी Anil classes पर करवाई जाएगी। नमस्कार, देखते हैं राजकीय डूंगर महाविद्यालय जयपुर रोड बीकानेर से बिल्कुल ये नोटिफिकेशन है, अभी जारी हुआ है आज ही दिनांक चार फरवरी दो हज़ार बाईस। पीटीईटी 2021 परीक्षा में शामिल ऐसे समस्त अभ्यर्थी जिन्होंने महाविद्यालय आवंटन नहीं हुआ या महाविद्यालय आवंटन हो गया परंतु महाविद्यालय में रिपोर्टिंग नहीं हुई हो, यानी कईयों को महाविद्यालय आवंटित भी हो गया, उन्होंने बाईस हज़ार रुपये का शुल्क भी जमा करवा दिया और रिपोर्टिंग नहीं करवाई, ऐसे अभ्यर्थी जिनका रजिस्ट्रेशन शुल्क पाँच हज़ार और बाईस हज़ार या कोई भी एक, दोनों में से कोई भी एक जमा हो या दोनों ही जमा हो, पाँच हज़ार भी हो सकता है या किसी के बाईस और पाँच सत्ताईस हज़ार भी हुए हैं, ऐसे सभी अभ्यर्थी दिनांक पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक, पच्चीस फरवरी तक डेट दी गई है, बिल्कुल आप पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक है। पीटीईटी 2021 की अधिकृत वेबसाइट है W W dot P T E T Raj दो हज़ार इक्कीस डॉट सी ओ एम पर अप्लाई फॉर रिफंड आइकन पर क्लिक कर अपने पीटीईटी 2021 के रोल नंबर, काउंसलिंग आईडी जो अभ्यर्थी के पीटीईटी 2021 के परीक्षा परिणाम में दर्शित है, स्वयं का नाम, माता का नाम तथा जन्म तिथि से लॉगिन कर स्वयं अपने बैंक खाते का संपूर्ण विवरण जैसे खाता संख्या, बैंक का आईएफएससी आदि भर दें। यानी आप अपना नाम लिखना है, काउंसलिंग आईडी नंबर लिखने हैं और अपनी माता का नाम लिखना है, अपनी जन्म तिथि से लॉगिन करना है और उसके बाद आपका बैंक खाता यानी उसके खाता संख्या, आईएफएससी कोड आदि आपको भरने हैं। साथ ही बैंक पासबुक या चेकबुक अथवा स्वयं का पता संबंधित दस्तावेज भी अपलोड करना है। इसके साथ साथ आपको बैंक की पासबुक है या स्वयं के पते से संबंधित चाहे आधार कार्ड ही हो उसको भी साथ में अपलोड करना है। संपूर्ण विवरण का मिलान कर लें ताकि नियमानुसार उनके द्वारा जमा कराया गया शुल्क लौटाया जा सके। यदि आपने शुल्क जमा करवाया है तो नियमानुसार आपको वापस मिल जाएगा। शुल्क रिफंड संबंधित समस्त कार्य ऑनलाइन आवेदन के अनुसार ही होगा, यानी ये सारा काम आपको ऑनलाइन करना है और इसमें बिल्कुल सावधानी बरतनी है, नहीं तो आपके पैसे हैं वो वापस नहीं मिल पाएंगे। इस हेतु पीटीईटी कार्यालय से संपर्क नहीं करें। तो ये काम आपको ऑनलाइन ही करना है, इसके लिए पीटीईटी से कोई ऑफलाइन आवेदन वगैरह नहीं होंगे तो उससे संपर्क करने की ज़रूरत नहीं है। सभी अभ्यर्थियों को पुनः निर्देशित किया जाता है कि रिफंड केवल अभ्यर्थी के स्वयं के बैंक खाते में ही किया जाएगा।
सिर्फ और सिर्फ अभ्यर्थी खुद का खाता है तो ही ये पैसे वापस आने वाले हैं। यदि किसी का खाता नहीं है तो वो पहले अपना खाता खुलवा लें और उसके बाद ये आवेदन करें, क्योंकि अभी डेट है वो 25 फरवरी तक है, काफ़ी पड़ी है। अन्य किसी जैसे माता पिता भाई बहन आदि का बैंक खाता अपलोड करने पर रिफंड आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। ये समन्वयक पीटीईटी 2021 राजकीय डूंगर महाविद्यालय बीकानेर से आज ही बिल्कुल नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो आपको केवल अपने खाते के अंदर ही पैसे मिलने वाले हैं, इसलिए पीटीईटी के समस्त वे साथी जिनको पीटीईटी की काउंसलिंग में जिन्होंने भाग लिया था लेकिन जिनको कॉलेज अलॉटमेंट भी हुई या कईयों को नहीं भी हुई, तो उन सभी को ये पैसे वापस मिलेंगे। और जिन्होंने पीटीईटी के अंदर अपना शुल्क जमा करवा करके कॉलेज अलॉटमेंट मिलने के बाद अपनी काउंसलिंग में भाग ले लिया और वो बीएड कर रहे हैं तो उनको ये वापस नहीं मिलने वाले हैं। तो केवल उनको ही वापस मिलेंगे जिन्होंने इसमें भाग लिया था लेकिन किसी वजह से वो बीएड नहीं कर रहे हैं। तो पीटीईटी 2022 की तैयारी है वो भी आपको बिल्कुल Anil classes पर करवाई जाएगी। तो पीटीईटी 2022 या बीएसटीसी प्री बीएसटीसी 2022 की तैयारी करने के इच्छुक स्टूडेंट्स हैं उन तक भी ये लिंक शेयर करें, जिससे उनको निःशुल्क और अच्छी तैयारी करवाई जा सके। धन्यवाद, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck.